Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों ये वीडियो है physical fitness and health education से रिलेटेड, जिसमें आप फिजिकल फिटनेस के motor skill and health related physical fitness के components and disease and nutrition से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। जैसा कि यह physical fitness and health related health education से तीसरा पार्ट है। एंड दोस्तों इससे पहले मैं digestive system, circulation system and cell and ऊतक and respiratory system and nervous system सभी का वीडियो बना चुकी हूँ। और डेली बेसिस से मेरे साथ बने रहिए। एंड जैसा कि B P S C T G T दो हज़ार तेईस का एग्जाम जल्द से जल्द होने वाला है, एक हफ्ता के अंदर आपका नोटिफिकेशन भी आ जाएगा एंड आपके पास टाइम नहीं बचेगा थोड़ा भी, इसलिए डेली बेसिस से मेरे साथ बने रहिए। आपको सभी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हैं। जैसा कि आप थ्योरी सेशन पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, सभी चैप्टर का प्लेलिस्ट बना हुआ है। एंड दोस्तों जैसा कि ये केवल B P S C T G T के लिए ही नहीं है, आप otherwise all physical education competition exam के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट सभी क्वेश्चंस हैं। एंड जितने भी मैं टॉपिक करा रही हूँ फिजिकल फिटनेस से क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, स्पोर्ट ट्रेनिंग से, स्पोर्ट्स मेडिसिन से सभी चैप्टर कराया जाएगा। बस मेरे साथ बने रहिए, अपने सेल्फ स्टडी पर भी ध्यान दीजिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, सभी स्तरों पर बच्चों के इष्टतम विकास के लिए शारीरिक शिक्षा की गतिविधियों का कार्यक्रम होना चाहिए। तो कैसा होना चाहिए? What should be a programme of physical education activities for optimum development of children at all levels. तो ऑप्टिमम डेवलपमेंट के लिए जो यानी इष्टतम विकास के लिए शारीरिक शिक्षा की गतिविधि कार्यक्रम संतुलित होना चाहिए, बैलेंस्ड होना चाहिए, ना तो बहुत ज़्यादा। ऑप्टिमम लोड कहते किसे हैं? ऑप्टिमम लोड कहते उसे हैं कि जिसमें जो ट्रेनिंग भार हो, लोड हो, न बहुत ज़्यादा हो न बहुत कम हो, तो उसे कहते हैं ऑप्टिमम लोड। तो ये सब बैलेंस होना चाहिए, संतुलित होना चाहिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनियंत्रित, यहाँ पे नियंत्रित लिखा गया है, यहाँ पे अनियंत्रित होगा दोस्तों, यहाँ पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे अनियंत्रित होगा, ठीक है, अनियंत्रित कारक, टाइपिंग मिस्टेक है। निम्न में से कौन सा अनियंत्रित कारक है जो एक व्यक्ति के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है?
Which of the following is another controllable नहीं होगा या अनकंट्रोलेबल होगा, ठीक है, factor that can after that health of a person. तो कौन इसमें अनियंत्रित कारक है जो स्वास्थ्य को, व्यक्ति के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है? तो आहार, धूम्रपान, तनाव, इस सबको हम नियंत्रित कर सकते हैं, लेकिन जो जेनेटिक रीजन है, अनुवांशिक कारण है, उसे हम नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। वो हमारे नियंत्रण में नहीं है कि व्यक्ति का रंग कैसा है और उसकी शारीरिक गठन कैसा है, ये अनुवांशिक होता है, ये हमारे नियंत्रण में नहीं है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विद्यालय स्वास्थ्य सेवाएं कार्यक्रम का आरंभ हुआ। School health services programme started in India. तो कब हुआ? तो इसका शुरुआत हुआ उन्नीस सौ नौ में, जब पहली बार यह बड़ौदा शहर में स्कूली बच्चों की मेडिकल जांच की गई इसमें। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खिलाड़ी की सामूहिक सामंजस्य योग्यताओं को कहा जाता है। Team coordination abilities of a player are called. तो सामूहिक सामंजस्य योग्यताओं को कहा जाता है फुर्ती यानी एजिलिटी। एजिलिटी क्या होता है? तुरंत गति और दिशा बदलता है, अपने सभी अंगों, अपनी central nervous systems and motor skill सभी का एक समायोजन होता है फुर्ती में, एजिलिटी में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति किसके द्वारा प्रभावित नहीं होती? Power is not affected by what. तो शक्ति किसके द्वारा प्रभावित नहीं होती? तो संकुचन के समय मांसपेशी की लंबाई, length of the muscles at the time of contraction, and मानसिक कारक, मेंटल फैक्टर, संतुलन यानी बैलेंस, इन तीनों से प्रभावित होती है दोस्तों। इसलिए इसमें उपरोक्त में से कोई नहीं। ऐसा क्वेश्चन आएगा कि किसके द्वारा प्रभावित नहीं होती है, अगर तीनों सही है, तीनों से प्रभावित नहीं होती है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं आपका राइट हो जाएगा, यानी तीनों से प्रभावित होती है शक्ति। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा को यह भी कहते हैं, physical education is also called. तो शारीरिक शिक्षा को जिम भी कहा जाता है। जो साधारण लोग होते हैं वो शारीरिक शिक्षा को इसी विषय में जानते हैं कि हाँ इसमें एक एक्सरसाइज किया जाता है, जिम जाया जाता है, इसी को शारीरिक शिक्षा कहते हैं जो साधारण लोग होते हैं वो सब। जैसे कि हम लोग तो जानते हैं कि शारीरिक शिक्षा से सर्वांगीण विकास होता है, physical, mental, spiritual and social, इन सभी रूप से। तो शारीरिक शिक्षा को जिम कहते हैं क्योंकि आम जनमानस में जिम को प्रयोग होने वाले उपकरणों द्वारा शारीरिक गतिविधियां होती है, जिसमें लोग जिम को शारीरिक शिक्षा मानते हैं। एंड नेक्स्ट है, किसके लिए शारीरिक शिक्षा एक महत्वपूर्ण घटक है? For what is physical education an important component. दोस्तों सॉरी, जो टाइपिंग मिस्टेक हुआ है इसको मैं सुधार दूंगी, आगे वीडियो में ऐसा नहीं होगा। शारीरिक शिक्षा हो गया है, शारीरिक शिक्षा होना चाहिए।
तो किसके लिए शारीरिक शिक्षा एक महत्वपूर्ण घटक है? तो इसमें राइट आंसर होगा स्वस्थ जीवन शैली, हेल्दी लाइफ स्टाइल के लिए शारीरिक शिक्षा एक महत्वपूर्ण घटक है। शारीरिक शिक्षा द्वारा व्यक्ति का सर्वांगीण विकास, physical, mental, spiritual and social, यानी शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक और सामाजिक सभी प्रकार से विकास होता है। इसलिए कहा जाता है कि शारीरिक शिक्षा से व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य शिक्षा के किस विधि में व्यक्ति अपने विचारों और अनुभव के विनिमय से सीखते हैं? In which method of health education individuals learn by exchanging that ideas and experience? तो ग्रुप डिस्कशन में होता है। किसमें? ग्रुप डिस्कशन यानी समूह चर्चा में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियमित रूप से विरेचन का प्रयोग करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इससे किसकी कमी होती है? Regular use laxative is harmful for health, what does it causes? तो इससे पोटेशियम की कमी हो जाती है। पोटेशियम क्या होता है? यह भौतिक तत्व है जो मानव शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक है। यह हमेशा एसिड के साथ पाया जाता है। एंड पोटेशियम जो है मांसपेशियों को कंट्रैक्ट करने में भी काम आता है। एंड संपूर्ण सेहत किसके लिए संतुलन द्वारा प्राप्त की जा सकती है? संपूर्ण सेहत किसके संतुलन द्वारा प्राप्त की जा सकती है? Complete health can be achieved by balancing what? तो शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक सेहत, भावनात्मक, सामाजिक, आत्मिक स्वास्थ्य, आत्मिक, शारीरिक और बौद्धिक स्वास्थ्य। तो जैसे कि डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि केवल बीमारियों से ठीक होना ही स्वास्थ्य नहीं है, बल्कि mental, physical, spiritual and social सभी रूप से स्वस्थ होना स्वास्थ्य है। तो संपूर्ण सेहत का मतलब है आप सामाजिक रूप से भी स्वस्थ हों, मानसिक रूप से भी स्वस्थ हों, आध्यात्मिक रूप से भी स्वस्थ हों एंड मानसिक रूप से, सभी रूप से शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक रूप से आप स्वस्थ हैं, तब उसको कहा जाएगा संपूर्ण सेहत। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट होगा। नेक्स्ट है, किसी सुधर रही शारीरिक सेहत में सफलता प्राप्त करने की कुंजी है। The key of achieving success in improving physical health is. तो ये सुधर रही बॉडी, आपको किसी बीमार होने के बाद स्वास्थ्य में अगर सुधार, शारीरिक सेहत में सफलता प्राप्त करना है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, लक्ष्य निर्धारित करेंगे कि हम इतना दिन में ये ये कार्य करेंगे जिससे हमारा सेहत सुधर जाएगा। तो गोल सेटिंग एंड लक्ष्य निर्धारण आपका राइट होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे के लिए व्यायाम आवश्यक है, यानी कि किसके लिए व्यायाम आवश्यक है? Is exercise necessary for good, किसके लिए? तो स्वास्थ्य के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए एक्सरसाइज आवश्यक है। यानी व्यायाम और गतिविधि होती है जो शरीर को स्वस्थ रखने के साथ साथ व्यक्ति के समग्र स्वास्थ्य है। अब व्यायाम करने से केवल आपका शरीर ही सही नहीं होता, आपका मेंटल हेल्थ भी सही होता है, स्पिरिचुअल हेल्थ भी सही होता है, पर्सनालिटी भी सही होती है, यानी सभी लाभ होते हैं। कई अलग अलग कारणों के लिए यह जिम्मेदार है। मांसपेशियों को मसल्स मजबूत होता है, ब्लड ब्लड सर्कुलेशन आपका बढ़ जाता है एंड जिससे शरीर की गंदगी बाहर निकलती है, हृदय प्रणाली को सुदृढ़ बनाता है एंड एथलेटिक कौशल बढ़ता है, वजन घटता है, ये सभी लाभ आपको मिलते हैं। एंड नेक्स्ट है, यह सिद्ध है कि व्यायाम it is proved the exercise, तो व्यायाम से क्या होता है? हड्डी का द्रव्यमान बढ़ता है, एक हृदयघात के दौरान हृदय की क्षति कम करता है, हार्ट अटैक जो आता है वो कम होता है, मधुमेह का जोखिम कम होता है, उपरोक्त सभी, यानी कि व्यायाम से ये सभी लाभ होते हैं। उपरोक्त सभी all of the above आपका राइट होगा। यानी कि व्यायाम एक ऐसी क्रिया है जिसमें शरीर में हरकत को, शरीर की हर एक नस नाड़ी, एक एक सेल यानी कोशिका को में क्रिया एक्शन होता है। जिस समय हम व्यायाम करते हैं उस समय हमारे शरीर के अंग ऐसी चेष्टा करते हैं जिससे यह सिद्ध होता है कि व्यायाम हड्डी का द्रव्यमान बढ़ाता है, हृदय हार्ट अटैक के दौरान गति कम करता है, हृदयाघात और मधुमेह का जोखिम कम करता है, ये सभी चीज़ें कम करता है, मोटापा कम होता है, शरीर फिट होता है। एंड नेक्स्ट है, कौन सा स्वास्थ्य संबंधित शारीरिक सेहत का एक घटक नहीं है? तो which health related is not a component of physical health. तो फिजिकल एजुकेशन का जो फिजिकल फिटनेस का हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस है, इसमें से कौन नहीं है आपको देखना है। तो कौन नहीं है, जैसे कि flexibility है, coordination, cardio respiratory कैपेसिटी यानी हृदय श्वसन क्षमता है, बॉडी स्ट्रक्चर यानी body composition है, बट संतुलन यानी बैलेंस नहीं है, यह मोटर स्किल से रिलेटेड है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेहतमंदी की संकल्पना में शामिल है। The concept of wellness includes, जैसा कि मैंने कल ही बताया है आपको पिछले वाले वीडियो में, जो हमारा सेहतमंदी की संकल्पना है उसमें छह आते हैं, mental, spiritual, emotional, social, environmental and physical. जो हमारा वेलनेस होता है, आरोग्यता को ही हम वेलनेस कहते हैं, सेहतमंदी कहते हैं। यानी हमको किसी प्रकार का कोई रोग नहीं है, केवल शारीरिक ही नहीं, हम मानसिक रूप से भी ठीक हैं, आध्यात्मिक रूप से भी ठीक है, भावनात्मक रूप से भी ठीक है, सामाजिक रूप से भी ठीक है, शारीरिक रूप से भी ठीक है एंड पर्यावरण वातावरण के रूप में भी ठीक है। तो उसे कहा जाता है वेलनेस। तो वेलनेस की संकल्पना में कौन कौन शामिल है? Physical, mental, spiritual, emotional, social, environmental. तो यहाँ पे कौन दिया है? एक आपका चीज मिल रहा है बौद्धिक स्वास्थ्य। यहाँ पे बौद्धिक स्वास्थ्य आपका राइट होगा, यानी कि मेंटल हेल्थ। यहाँ पे हम इंटेलेक्चुअल हेल्थ या मेंटल हेल्थ कह सकते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके शरीर की रोजमर्रा की मांगों को पूरा करने की क्षमता है। What is your body ability to meet everyday demands. तो आपकी बॉडी की रोजमर्रा की मांगों को पूरा करने की क्षमता को हम क्या कहते हैं? शारीरिक सेहत कहते हैं। क्या कहते हैं? शारीरिक सेहत यानी कि फिजिकल हेल्थ। आपके रोजमर्रा की मांगों को पूरा करने की आपके पास क्षमता है तो उसको फिजिकल हेल्थ या फिजिकल फिटनेस भी कहेंगे, ठीक है। क्योंकि फिजिकल फिटनेस का मतलब ही होता है कि daily routine work without any fatigue, बिना थकावट के रोजमर्रा के कामों को आप अच्छे से पूरा भी कर सके और कोई अचानक विपत्ति आया तो उसको सामना करने के भी ऊर्जा आपके पास बची रहे, तो उसी को कहते हैं फिजिकल फिटनेस। एंड नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कारक शारीरिक स्वास्थ्य पर प्रभाव नहीं डालता? Which of the following factors does not affect physical health. तो संतुलित भोजन आप करेंगे तो अच्छा हेल्थ रहेगा, प्रतिदिन व्यायाम करेंगे तो अच्छा रहेगा, गहरी निद्रा और आराम करेंगे तो आपका फिजिकल हेल्थ अच्छा होगा, बट लिखाई पढ़ाई आपका नहीं है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक पुष्टि का अंग है। What is the organ of physical conformation. यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं होगा, यहाँ पे फिटनेस होगा, ठीक है। तो फिजिकल फिटनेस का अंग क्या है? शक्ति है, गति है, लचक है, पावर है, speed है, flexibility है, ये सभी है, ठीक है। फिजिकल पुष्टि यानी फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बांटा गया है, health related related physical fitness and motor skill related physical fitness. इसमें से हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस में muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। And motor skill related physical fitness में strength, speed, endurance, flexibility, coordination abilities आता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट खाद्य पदार्थ को उनके अंतर्ग्रहण, पाचन और अवशोषण के पश्चात शरीर की ग्लूकोज प्रतिक्रिया के आधार पर वर्गीकरण की विधि को कहा जाता है। The method of classifying carbohydrate foods based on the glucose response of the body after their ingestion, digestion and absorption is called. यानी कार्बोहाइड्रेट खाद्य पदार्थ उनके अंतर्ग्रहण, पाचन और शोषण के पश्चात शरीर के ग्लूकोज की प्रतिक्रिया के आधार पर वर्गीकरण की विधि को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ग्लाइसेमिक सूचकांक बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ग्लाइसेमिक सूचकांक यानी कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स। ग्लाइसेमिक सूचकांक यानी कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स बोला जाता है। एक ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता क्या है? यानी कि विशिष्ट खाद्य पदार्थ के द्वारा बढ़े रक्त शर्करा का मापन ग्लाइकोजन सूचकांक ग्लाइसेमिक इंडेक्स के अंतर्गत किया जाता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो होता है कार्बोहाइड्रेट युक्त खाद्य पदार्थों की रैंकिंग है एक प्रकार से, जिससे यह पता लगाया जाता है कि भोजन में पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज बनने में कितना समय लगता है। जितना कम समय लगेगा उतना ही आपके पाचन के लिए, आपके शरीर के लिए ज़्यादा बेटर होगा। यानी ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है, जिसे शॉर्ट में जी आई बोलते हैं, ग्लाइसेमिक इंडेक्स यानी जी आई कार्बोहाइड्रेट खाद्य पदार्थों के लिए एक रेटिंग प्रणाली है। क्या है? एक रेटिंग प्रणाली है। ध्यान से सुनिएगा। यह यह दर्शाता है जी आई कि प्रत्येक भोजन आपके लिए रक्त शर्करा यानी ग्लूकोज के स्तर को कितनी जल्दी प्रवाहित करता है जब वह भोजन स्वयं खाया जाता है। यानी कम जी आई रेटिंग वाले खाद्य पदार्थ खाने से रक्त शर्करा को नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। तो आप समझ सकते हैं जिस भोजन का जी आई यानी कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स जितना कम रहेगा उतना ही आप रक्त शुगर यानी शर्करा को नियंत्रित कर सकते हैं, मधुमेह आपको नहीं होगा। तो कम जी आई वाला यानी कि कम ग्लाइसेमिक ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला आपको खाद्य पदार्थ ज़्यादा लेना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्टिसोल जिसका स्राव एड्रिनल ग्रंथि से होता है, जिससे उत्तेजित होकर मांसपेशी टूटने को कहा जाता है। Cortisol which is secreted from the adrenal gland which when stimulated causes muscles breakdown, तो इसे कहा जाता है आपका प्रोटियोलिसिस। क्या बोला जाता है? प्रोटियोलिसिस। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत में एलानाइन यानी अन्य अमीनो अम्ल भी ग्लूकोज उत्पन्न करने के लिए पाइरुवेट में परिवर्तित हो सकता है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? In the liver alanine nine also other amino acid can be converted into pyruvate to produce glucose. This process is called, तो इसको बोल इसको बोला जाता है ग्लूकोजेनोसिस। ठीक है, ग्लूकोनियोजेनेसिस। इसको क्या बोला जाता है? ग्लूकोनियोजेनेसिस। इस एलानाइन का कंकाल मांसपेशी द्वारा प्रयोग नहीं किया जाता, किंतु यकृत इसे ग्लूकोज उत्पन्न करने के लिए पाइरुवेट में परिवर्तित कर देता है। इस प्रक्रिया को ग्लूकोनियोजेनेसिस कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक अवस्था को जांचने के लिए नब्ज का प्रयोग सर्वप्रथम किस व्यक्ति ने किया था? Who are the first to use pulse to check physical condition? तो दोस्तों पल्स की जो हमारी नाड़ी होती है, जो नाड़ी के हम टच करके अपने धड़कन को जान सकते हैं, तो नब्ज दर का प्रयोग शारीरिक अवस्था को जांचने के लिए नब्ज का प्रयोग सबसे पहले किया था गेलन ने। किसने किया था? गेलन ने। गेलन ने किया था सबसे पहले। ठीक है, तो याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क होता है। इस संसार में प्रसन्न अवस्था का छोटा लेकिन पूर्ण वर्णन है। इस कथन को किसने कहा है? A healthy mind in a healthy body is short but complete description of the happy state in this world. इस कथन को किसने कहा है? इस कथन को कहा है जॉन लॉक ने। ठीक है, किसने कहा है? जॉन लॉक ने। जबकि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, इस बात को अरस्तु ने कहा है। याद रखिएगा, दोनों परिभाषा में अंतर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक दक्षता क्षमता है। फिजिकल एफिशिएंसी is ability, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी बोलिए चाहे फिजिकल फिटनेस बोलिए, जो हमारी शारीरिक दक्षता होती है वो क्षमता है। तो हम क्या कहते हैं, जो फिजिकल फिटनेस की परिभाषा क्या होती है? Daily routine work without any fatigue, यानी डेली के वर्क को बिना थकान के आप संपन्न करते हैं और एक्स्ट्रा जो एनर्जी होता है आपातकाल के लिए बचा होता है उसी को कहते हैं फिजिकल फिटनेस। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शारीरिक दक्षता क्षमता है दैनिक कार्य करने की क्षमता, डेली रूटीन वर्क करने की क्षमता, यानी कि टू do daily work. ठीक है, इसलिए ध्यान रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। Is it necessary for good health? उत्तम स्वास्थ्य के लिए क्या आवश्यक है?
उचित पोषण यानी प्रॉपर न्यूट्रिशन, नियमित व्यायाम रेगुलर एक्सरसाइज, उचित रहन सहन प्रॉपर लिविंग, ये सभी चीजें आपको उत्तम स्वास्थ्य यानी कि गुड हेल्थ के लिए ऑल ऑफ the above सभी चीजें आपको आवश्यक हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लड शुगर के लिए उपयुक्त व्यायाम है। Is exercise suitable for blood sugar? तो उसके लिए walking is the best exercise है। वॉकिंग यानी कि टहलना बेस्ट एक्सरसाइज है ब्लड शुगर के लिए, डायबिटीज मरीज के लिए, डायबिटीज पेशेंट के लिए ब्लड शुगर के लिए टहलना यानी कि वॉकिंग बेस्ट एक्सरसाइज है। यानी कि टहलना व्यायाम से रक्त शर्करा कम रहता है तथा ग्लूकोज का उपयोग करने के लिए शारीरिक क्षमता पैदा होता है और प्रति घंटा छह किलोमीटर गति से चलने पर तीस मिनट में एक सौ पैंतीस कैलोरी समाप्त होती है। तो जैसे ग्लूकोज, जैसे कि रक्त शर्करा को नियंत्रित आपको करता है इंसुलिन, जो हमारे अग्नाशय यानी कि पैंक्रियाज के बीटा कोशिका से उत्पन्न होता है। अब इंसुलिन करता क्या है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है। इंसुलिन जब नहीं रहेगा, कम बनेगा, तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित नहीं कर पाता है और रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाता है, जिसे डायबिटीज कहते हैं। इसी को कंट्रोल करता है जब हम टहलते हैं एंड एक्सरसाइज करते हैं तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक। What is what are the factors affecting growth? तो वृद्धि के प्रभावित करने वाले कारक कौन है? वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक हैं अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी, आहार यानी डाइट, व्यायाम, एक्सरसाइज। ये सभी के सभी हमारे वृद्धि यानी ग्रोथ को इफेक्ट करते हैं, प्रभावित करते हैं। तो ऑल ऑफ the above यानी उपयुक्त सभी आपका राइट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण क्यों जरूरी है? What is good good nutrition important for health? तो गुड न्यूट्रिशन यानी कि स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण क्यों जरूरी है? तो अच्छा पोषण से ही व्यक्ति का विकास होता है, शारीरिक विकास होता है, ठीक है, डेवलपमेंट होता है हमारे बॉडी का। हमारा बॉडी को तो हेरिडिटी ने दे दिया, अनुवांशिकता ने, उसका विकास हम अच्छा भोजन लेंगे एंड पोषण न्यूट्रिशन लेंगे, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल उचित मात्रा में बैलेंस डाइट लेंगे, तभी तो हमारे शरीर का विकास होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिटनेस क्या है? What is fitness? तो फिटनेस क्या है? हमारे डेली रूटीन के कार्य को करने की क्षमता है, यानी फिटनेस हमारे आंतरिक क्षमता है, न कि बाह्य क्षमता। क्या है? किसी की अंतः शक्तियों की क्षमता, the potential of one's inner power, न कि बाहरी पावर है, इनर पावर है, यानी कि रोजाना के कार्यों को उत्साह और सतर्कता से संपन्न करने और फुर्सत के समय क्रियाकलापों और आपात समय की आवश्यकताओं को निपटने के लिए ऊर्जा को बचाने की जो योग्यता होती है उसी को हम कहते हैं फिटनेस। और जो प्रत्येक व्यक्ति को उसकी अंतःशक्ति के साथ प्रभावी तरीके से क्रियान्वित करने की योग्यता प्रदान करती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है काइफोसिस और पीठ के अन्य, यहाँ पे तो सब कट गया है दोस्तों, क्वेश्चन यहाँ पे चला गया है, लेकिन काइफोस क्वेश्चन है काइफोसिस और पीठ के अन्य दोषों के लिए क्या आप किसी सरलतम व्यायाम का सुझाव दे सकते हैं? Kyphosis and other back conditions, can you suggest any simple exercise for the defect? तो सरलतम व्यायाम है, काइफोसिस क्या होता है, जिसे हम हंच बैक भी कहते हैं एंड गोल कमर भी कहते हैं। यह हमारे जो पीठ होता है बाहर निकल जाता है, जिसे कुबड़ा भी कहते हैं। इसको ठीक करने का सबसे ज्यादा सरलतम सुझाव होता है तैरना, यानी स्विमिंग, याद रखिएगा स्विमिंग। एंड काइफोसिस जो है हमारे छाती का क्षेत्र, जो पीछे का क्षेत्र चक्राकार हो जाता है, रीढ़ की अस्थियां पीछे की ओर हो जाती हैं, सिर और गर्दन आगे की ओर झुक जाता है। इसके उपाय के व्यायाम है, सोते समय पीठ के नीचे हमेशा तकिया रखें, खड़ी स्थिति में अपना सिर पीछे की ओर मोड़े और कुछ समय तक यही स्थिति बनाए रखें। तैराकी हो गया, धनुरासन हो गया, चक्रासन हो गया, और नियमित अभ्यास करना आपके लिए लाभदायक है, लेकिन सबसे ज़्यादा लाभदायक होता है तैराकी। इसी तैराकी आपका राइट होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आया होगा। जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और डेली बेसिस पे इसी तरह देखते रहिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।